हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल Guldasta में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम हमारे mithila में भोज या ख़ास त्योहारों पे बनने वाला dalna बनाना सीखेंगे। ये कई सब्जियों को एक साथ मिक्स करके बनाया जाता है। तो आइए देखते हैं इसे बनाने के लिए हमें किन-किन चीज़ों की आवश्यकता है। दो आलू, आलू को हम छील करके धो लिए हैं। अब इसके छोटे टुकड़े हमें कर लेने हैं। kaccha kela, कच्चे केले को भी छील करके धोकर हमें इसके भी छोटे टुकड़े कर लेने हैं। kadeema, इसको आप लाल kaddu, भोपला, सीताफल, ये सभी अलग-अलग जगहों पे कहा जाता है, लेकिन ये सभी एक ही चीज़ है। तो इसके भी छील कर धोकर और इसके भी छोटे टुकड़े हमें कर लेने हैं। gobhi, मैं यहाँ gobhi अभी के मौसम के हिसाब से ली हूँ। अगर मौसम के हिसाब से कोई दूसरी सब्जी जैसे कटहल या परवल मिल रहा हो तो आप gobhi की जगह कच्चा कटहल या परवल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें केवल केला, आलू और kadeema ये तीन चीज़ कंपलसरी है। बाकी सीजन के हिसाब से आप कटहल, परवल या gobhi का यहाँ इस्तेमाल करें। इसके लिए यहाँ मैं ली हूँ दो टमाटर। इस टमाटर को हमें पतला पतला या छोटे टुकड़ों में इसे हमें काट लेना है। मूंगफली, हरी मटर, आप छिलके वाली हरी मटर जो होती है बाज़ार में सीजन के हिसाब से जो मिलती है वो ही आप लें, या फिर फ्रोज़न अगर हो तो फ्रोज़न लें। लेकिन आप अगर मटर का सीज़न नहीं है तो बाज़ार में सूखे हुए हरे मटर जो मिलते हैं उसको भिंगा करके नहीं डालें, ये बिल्कुल भी आप ना करें, क्योंकि अगर आप वो सूखी हुई हरी मटर को भिगो करके dalna में डालेंगे तो पूरी तरह से उसका स्वाद बिगड़ जाएगा। तो इसीलिए अगर मटर नहीं अवेलेबल है तो आप उसे स्किप कर दें, लेकिन सूखी मटर को भिगो कर कभी नहीं डालें। अब इसके लिए हमें मसाले क्या-क्या लगने वाले हैं वो हम देख लेते हैं। तो इसके लिए हमें चाहिए dhaniya powder दो टेबल स्पून, jeera powder दो टेबल स्पून, मिर्च पाउडर एक टी स्पून छोटा चम्मच, Garam Masala पाउडर एक छोटा चम्मच टी स्पून, haldi, namak स्वाद के अनुसार। और फोरन के लिए हमें चाहिए tejpatta, हींग, सूखी लाल मिर्च और Paanch Phoran. Paanch Phoran अगर आपको नहीं पता हो कि क्या है तो इसका वीडियो हमारे चैनल पे आपको मिल जाएगा। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी हूँ, आप ये देख सकते हैं। इसी तरह से गरम मसाले का भी हमारा वीडियो है, वो उसका भी लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वो देख सकते हैं होममेड Garam Masala कैसे बनाएं।
ये देखिए हमारा सारा सब्जी अब कट चुका है और इसे अब हमें हल्का सा भून लेना है। तो इसके लिए हम अब गैस ऑन कर लेते हैं और तेल गरम होने के लिए हम डाल देंगे। इसमें हम यहाँ पर सरसों का तेल मैं ली हूँ, तो हमें सरसों का तेल ही यहाँ इस्तेमाल करना है और अभी बहुत ज़्यादा तेल नहीं डालना है हमें कढ़ाई में, क्योंकि हम सभी सब्जियों को अलग-अलग हमें भून करके हल्का निकाल लेना है। तो अगर संभव हो तो आप सरसों का तेल ही इस्तेमाल करें, क्योंकि जो भी हमारे मिथिला का हमारा ट्रेडिशनल खाना है वो सभी सरसों तेल में ही हमारा सारी सब्जियां बनती हैं और उसका एक अलग सा ऑथेंटिक टेस्ट होता है। तो इसीलिए यहाँ पर आप रिफाइंड तेल को ना ही इस्तेमाल करें तो ज़्यादा अच्छा होगा। इसी तरह से चलाते हुए हम धीरे-धीरे करके एक-एक करके सभी सब्जियों को अच्छे से भून लेंगे। बहुत ज़्यादा इसे लाल करने की ज़रूरत नहीं है, बस हल्का सा इसे भून लेना है हमें और एक-एक करके भूनना, सभी को एक साथ हमें नहीं भूनना है। यहाँ बारी-बारी से सभी सब्जियों को हमें यहाँ पर भून लेना। आप देख रहे हैं मैंने आलू को हल्का सा ही भुना है, बहुत ज़्यादा इसे लाल करने की ज़रूरत नहीं है। इसी तरह से गोभी और अन्य सब्जियों को भी हमें बारी-बारी से यहाँ पर भून लेना है। ये देखिए हमारा सारा सब्जी अब भुन चुका है और यही कलर रखना है आपको भी सब्जियों को भून करके, इसको ज़्यादा गोल्डन ब्राउन नहीं करना है। तो अब हम इसका आगे की तैयारी करते हैं। इसके लिए हमें सब्जी जो तैयार करना है डालना, तो उसका फ़ोरन हम यहाँ पर तैयार करेंगे। तो इसके लिए हम तेल हमें गरम कर लेना है। तो इसी कढ़ाई को फिर हम सब्जी बनाने के लिए यूज़ करेंगे। यहाँ पर फिर से मैं सरसों तेल ही इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आप चाहें, अगर सरसों तेल बिल्कुल नहीं खाते हो तो आप इसे घी में भी बना सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मैं सरसों तेल ही इस्तेमाल कर रही हूँ। हमारा तेल गर्म हो चुका है तो अब मैं यहाँ फ़ोरन डाल दूँगी। फ़ोरन में हमारा tejpatta, लाल मिर्च, Paanch Phoran और हींग हमने डाला है।
हल्का सा जब ये पक जाएगा उसके बाद हमें यहाँ इसमें टमाटर डाल देना है। टमाटर को हम अच्छी तरह से यहाँ पर चला लेंगे और इसमें नमक डालेंगे। हम यहाँ पे इसमें नमक डाल करके इसे हमें अच्छे से गला लेना है टमाटर को बिल्कुल। तो इसके लिए अब मैं यहाँ इसमें नमक डाल दूँगी। नमक यहाँ मैं दो छोटा चम्मच डाली हूँ और इसको चला करके हम यहाँ ढक करके इसे कम आंच पर अच्छे से पकने के लिए छोड़ देंगे ताकि टमाटर ये हमारा गल जाए। यहाँ पर हमने दो चम्मच नमक डाला है तो अब सब्जियों में नमक डालते समय हमें ये ध्यान रखना होगा। ये देखिए तीन से चार मिनट हो चुका था और अब हमारा ये टमाटर करीब करीब गल चुका है हमारा। इसी तरह से आपको भी हल्का सा उसे प्रेस करके मिक्स कर लेना है। और इसके बाद अब हम ये सारी सब्जियाँ जो हम भून करके रखे हुए हैं वो इसमें हमें मिक्स कर देना है। क्यों टमाटर को हम पहले इसलिए गला लेते हैं कि अगर टमाटर हम इन सब्जियों के साथ डालेंगे तो अच्छे से वो गल नहीं पाएगा और छोटा-छोटा टुकड़ा उसका रह जाता, वो हमें नहीं चाहिए क्योंकि हमें डालना का जो ग्रेवी चाहिए वो काफ़ी अच्छा मिक्स मिला हुआ और थिक चाहिए। तो इसीलिए हम टमाटर को अच्छे से पहले उसको गला लेंगे और उस उसके बाद हम बाकी उसमें सब्जी डाल करके अच्छे से भून करके और यहाँ पर अब हमें बाकी के जो मसाला है हमारा जो भी वो हमें यहाँ मिक्स कर देना है इसमें और उसके बाद फिर हमें इसे ढक करके पकाना है। तो यहाँ पर हम इसमें जो एक छोटा चम्मच हमारा मिर्ची है वो हम डालेंगे, हल्दी और नमक। नमक मैं यहाँ एक चम्मच डालूँगी क्योंकि पहले हम नमक टमाटर में डाले हुए हैं, तो इस चीज़ का ध्यान आपको भी रखना होगा जब आप यहाँ दूसरी बार नमक डाल रहे हो सब्जी में तो। अब यहाँ मैं दो चम्मच dhaniya powder डाल दी हूँ, दो टेबल स्पून मैं धनिया ली हूँ और दो टेबल स्पून ही हमें jeera powder भी डालना है। इन सभी को हम हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और उसके बाद अब इसे हम थोड़ी देर के लिए कम आंच पर पकने के लिए ढक करके छोड़ देंगे। लगभग दो से तीन मिनट तक इसे हमें अभी इसको पकाना है और इसकी इसको अच्छे से भूनना है हमें अभी, जैसे कि ये इसका कलर काफ़ी चेंज हो जाएगा जब हम इसको बार-बार अभी ढककर पकाएंगे। ये हमें अच्छे से हमें मिक्स करके अब इसे हम दो से तीन मिनट के लिए ढक करके तेज़ आंच पर इसे हम पकाएंगे।
हमें गैस को यहाँ तेज़ कर लेना है। ये देखिए हमारा दो से तीन मिनट हो चुका है और आप देख रहे होंगे कि इसका रंग भी बिल्कुल चेंज हो चुका है। इसी तरह से जिस जैसे धीरे धीरे ये अच्छे से भुनाता जाएगा तो इसका कलर भी बहुत ही अच्छा लाल निकल कर आता है। अब हमें यहाँ पर चूँकि हल्का ये भुन चुका है तो अब मैं यहाँ पर इसमें आ, हमारा हरा मटर और जो मूंगफली हमने रखा था वो दोनों हमें यहाँ डाल देना है। और फिर अच्छे से हमें यहाँ इसे मिक्स कर लेना है और फिर से हमें कम आंच पर इसको तीन से चार मिनट के लिए छोड़ देना है ताकि हमारा आलू और केला ये kadeema ये सब अच्छी तरह से पक जाना चाहिए। और हल्का सा इसका मसाला भी भून करके लाल हो जाए, तब तक के लिए हम इसे फिर इसे ढक करके अभी मैं यहाँ इसे छोड़ दूँगी। ये देखिए हमारा तीन मिनट करीब हो चुका है और अब आप देख रहे होंगे कि ये सब्जी और मसाला दोनों ही अच्छी तरह से भून चुका है और इसका रंग भी अब हल्का सा लाल दिख रहा है, यानी कि ये पूरी तरह से भुना चुका है। तो अब इसे हमें भुनने की ज़रूरत नहीं है। अब अब हमें यहाँ इसमें ग्रेवी डाल लेना है। तो ग्रेवी के लिए यहाँ हम इसमें अब पानी डाल देंगे और ग्रेवी हमें अंदाज से डालना है जिससे कि सब्ज़ी अच्छी तरह से हमारा पक जाने के बाद और जब हम सब्ज़ी को रेस्ट होने के लिए छोड़े तो जितना भी पानी सोखना हो सब्ज़ी को, उसके बाद भी हमारे पास एक अच्छा सा थिक ग्रेवी बचे। तो उसी हिसाब से मैं अब यहाँ पर इसमें पानी डाल दूँगी। पानी आप की सब्ज़ी की क्वांटिटी कितनी है उसके हिसाब से आप लोग देख सकते हैं कि मैं अच्छे से सब्ज़ी सारा डूब चुका है इसमें, उस हिसाब से मैं पानी डाली हूँ और इसे मिक्स कर लेना है अच्छे से। और अब हमें यहाँ इसमें Garam Masala पाउडर जो हम एक चम्मच रखे थे वो हमें यहाँ पे डाल देना है और फिर अच्छे से इन सभी को हमें मिक्स कर देना है। और मिक्स करके अब हम इसे लगभग पाँच मिनट के लिए ढक करके तेज़ आंच पर फिर से इसे पकने के लिए छोड़ देंगे ताकि जो भी केला, आलू या kadeema ये सब अच्छी तरह से पक जाए। और क्योंकि kadeema जितना ज़्यादा गला हुआ रहता है उससे ग्रेवी में अच्छी सी थिकनेस आती है। तो आइए इसे ढक करके हम छोड़ दें पाँच मिनट के लिए, तेज़ आंच पर यहाँ हमें इसे पकाना है। ये देखिए हमारा पाँच मिनट के आसपास हो चुका है और आप देख रहे होंगे कि ग्रेवी करीब करीब हमारा अच्छे से खौल रहा है अच्छे से। और अब हम हल्का सा प्रेस करके देख लेंगे तो हमारी सब्जी भी आप देख रहे हैं कि सब पक चुका है। तो यहाँ पर आप भी इस तरह से आप चेक कर लें सब्जियों को।
कि केला या फिर आलू ये सब ठीक से पका हुआ होना चाहिए। या आप जब बना रहे हो और सीजन में तो कटहल हो या परवल हो तो वो सब अच्छी तरह से पकना चाहिए। तो अब हमारा सब्जी पक के तैयार है। हम यहाँ पर गैस ऑफ कर लेंगे और ढक करके इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट होने के लिए छोड़ देंगे। उसके बाद ये परोसने के लिए तैयार है। ये देखिए 10 मिनट हमारा हो चुका है और हमारा सब्जी बिल्कुल तैयार है। तो इसी तरह से आप भी इसे बनाएं, खाएं और हमें भी कमेंट करके बताएं कि ये कैसा लगा। हमारे जो मिथिला का ट्रेडिशनल सब्जी है उसको हम कभी भी हरे धनिए से गार्निश नहीं करते हैं, लेकिन अगर आप चाहें तो उसको गार्निश कर सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, बेल को प्रेस कर लें ताकि नई वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं एक नए स्वाद के साथ नए वीडियो में। तब तक के लिए बाय, थैंक यू।